मीन रासी वालों का आजी का रासी फल यणी की साथ नवंबर दो हजार बिस का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ साथ नवंबर दो हजार बिस के पंचां के बारे में आज तिथी है सस्थी, नक्षत्र है पुनर वसू, पक्ष है किरिस्न पक्ष, दिन है सनी वार आज के दिन सुर्य उद्य का समय है, 6 बज के 37 मिनट में, सुर्य अस्त का समय है, 5 बज के 31 मिनट में, रितू है हे मन्त आज का दिन काल है, 10 घंट, 53 मिनट, 36 सेकेंड का, महिना है कार्तिक आज के दिन सुब समय सुरू होता है, 11 बज के 26 मिनट एम से, 12 बज के 25 मिनट पीम तक असुब काल सुरू होता है, 6 बज के 37 मिनट एम से, 8 बज के 5 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है, 9 बज के 21 मिनट एम से, 10 बज के 42 मिनट एम तक दिसा सूल है, पूरब दिसा की ओर, तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में, आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली आंक है, तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें, और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रियास करें सबसे पहले मैं आप से बात करने वाला हूँ आपके सुवास्त के बारे में, दोस्तों आप में से जो भी दर्सक, जो भी जातक, आज से पहले बीमार थे, जिनका सुवास्त साथ नहीं दे रहा था, तो आने वाले समय के दोरान, अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रती आपको साब धानी बरतना होगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका समय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदर है दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक आने वाले समय के दोरान धन संपती का निबेस करना चाहते हैं तो निबेस के द्रिष्टी कौन से आपका समय आपका साथ अबश्य देगा लेकिन अगर आपके घर पडिबार की बात करें तो घर-पडी-बार के द्रिष्टी कौन से आपका समय सामान्य से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आने वाले समय से पहले अगर आपके घर-पडी-बार में कही कोई पडेशानी कही कोई समस्या था तो उस पडेशानी को आपको खत्म करना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान संभाबना है कि आपके घर पड़िबार का माहौल आपके घर का वाताबरन बहुत ज्यादा खराब होगा लेकिन अगर आपके प्रेम संभंध की बात करें तो प्रेम संभंध के दृष्टी कौन से आपका समय बहुत ही ज्यादा बिहतर और सांदार है दोस्तों आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आपका प्रेम संबंध बहुत ही ज्यादा रोमान चक और बेहतर होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए भग्य साली रंग और भग्य साली अंक क्या है दोस्तों आने वाले समय के दौरान आपके लिए भग्य साली अंक है नो यनी की नाइन आपके लिए भग्य साली रंग है काला और नीला दोस्तो आने वाले समय के दौरान अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए आप अशनान ध्यान करने के बाद महादेब की पूजा करें सिब संकर शंभू की पूजा करें तो यही था आपके आने वाले समय कारा सी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद